रवनीत सिंग बिट्टो सुन ले वहिया कर ले रिकॉर्ड उसको बेजा था मेरे खलाफ वो पार्टी छोड़के गया था लड़े के लोद्याना में मैं गया हराया और आज वो कह रहा है कि राहूल गांधी तो आतकवादी है बिट्टू एक बच्चा था इसके बावयूद राहूल गांधी ने इसको तीन बार MP बनाया और आज उस राहूल गांधी को कहता कि मैं आतकवादी हूं रवनीत सिंग बिट्टू सुन ले वहिया कर ले रिकॉर्ड उसको बेजा था मेरे खलाफ वो पार्टी छोड़के गया था लड़ने के लिए लोद्याना में मैं गय हराया और आज वो कह रहा है कि राहूल गांधी तो अंतकवादी है शर्मनी चाहिए उस विप्ति को जिसको तीन बार मेंबर ऑफ पार्लेमेंट बनाया बिट्टू एक बच्चा था गुर्कीरत उससे काबिल था इसको कुछ नहीं आता था इसके बाभ्यूद राहूल गांधी ने इसको तीन बार MP बनाया और आज उस राहूल गांधी को कहता है कि मैं आतकवादी हूं बिट्टू जी राहू राहूल गांधी आपके कहने से अंतकवादी नहीं बनेगा लेकिन आपकी मानसिक्ता आपकी बुद्धी आपके ज्यान के बारे में देश के लोगों को चानन हो रहा है कि कितना असान फरामोश आदमी है अपने आकाउं को खुश करने के लिए कुछ भी कह रहा है यह जंता अब जानती है राहूल गांधी ने बाप ने शहादत दिया अपने शरीर के चथड़े चथड़े उदारे हैं आप उसको आतकवादी कहते हो और वो व्यक्ति जिसने बाप के कातलों को भी माफ कर दिया है अब उसको आतकवादी कहोगे आपको बहुत बहुत बढ़ाई ऐसी राजनिति अच्छी नहीं है लोग इसको गदारी और असान फरामोशी कहते हैं इसको बच्का ना कहते हैं इसको इसको बैवकुफी कहते हैं लोग आपको कह रहे है कि इसके दमाग का हिलाज होना चाहिए मैं इतना ही कहना चाहूंगा और उनके आकाओं को कहना चाहता हूं कि अपने इस फरजंद जो नए मंत्री को हारे हुए को बनाया है इसको जरा बुद्धी मान लड़के को मंद बुद्धी लड़के को जरा समझाने का काम करें दन्यवाद